नमस्कार दोस्तों Stocks with Rohit आज 5 सप्ता लगबग हुए हैं हम आज एक ऐसे व्यक्ति से आपको मिलाना चाहते हैं हाला कि वो हमारे साथ वीडियो में तो नहीं होंगे और दियो कॉल पे हम उनको लेंगे जिन्होंने हमारी एक एक बात पर विश्वास किया Rohit के एक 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 टिप्स पर Rohit ने जो जो सला दी उस पर उसने काम किया इनका नाम है रजट कोहली मैं चाहूंगा कि उन्हें मैं कॉल पे लूँ उसके पहले आप उनके बारे में कुछ बताया है जो आपने मुझे बताया रजट कोली जी बिलॉंग करते है चंदीगड से और ये डे वन से हमारे वीडियो जो है वो देखते आ रहे हैं और फॉलो करते आ रहे हैं मैं जो जो एक चीज बोल रहा हूं आपको ध्यान होगा सबसे पहला वीडियो हमने बनाया सर्वोटेक का इनोंने सर्वोटेक लिया जो जो दूसरा वीडियो जो बनाया बीस्च बनाया बीस्च बेख लिया और इनोंने थुटा कॉंटिप्टिटी में लिया ताकि इनों प्रॉफिट सके इस चीज में तो मैं आज आपको उनका नंबर देता हूं आप उनसे बात कीजिये उनका पॉर्टफोलियो भी बताता 9827591043 ओके दोस्तों आप हमारी बात भी सुनिये मैं उन्हें फोन लगा रहा हूँ नमस्का रजजजी आपका स्टाक स्वित रोहित में बहुत बहुत स्वागत है आप पिछले पांच सब्ता में एक पहले ऐसे व्यक्ति हैं जिन से हम कॉंटाक्ट कर रहे हैं पोन पे उनसे बात कर रहे हैं आप से पहले हमने किसी से बात नहीं की आज तक और हम चाहते हैं कि आपने जो पिछले पांच सब्ता हमें 40 दिनों के अंदर आपने जिस तरीके का फायदा इस शो का हमारे वीडियो का हमारे इंस्टाग्राम के रील्स का मैसेजिस का जिस तरीके से फायदा उठाया वो हम आप से जानना चाहते हैं और आपकी बात्चीत हम record कर रहे हैं रोहित के पास जो mobile है उसमें आज जो आपने screenshot उनको भेजे हैं वो हम आपसे उसकी भी permission चाह रहे हैं उसके बारे में थोड़ा सा describe करने का और आपसे भी हम सुनना चाहते हैं तो सबसे पहले हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि आपका क्या अनुभु हो रहा इस शो के बारे में मेरा अनुभु सर मैंने जैसे इनका लिंक देखा वीडियो का तो जैसे जैसे इन्होंने मेरे को knowledge दी ये शेयर ऐसे ये शेयर ऐसे तो मैंने थोड़ा थोड़ा मेरा पहले मेरा थोड़ा हलका हलका मेरा faith बना स्टार्ट हुआ तो मैंने इन से एक दो शेयर इनकी call के उपर लिए अच्छा तो obviously मेरे को थोड़ा उसमें profit gain हुआ तो मेरा थोड़ा सा confidence उसके अंदर बना अच्छा तो एक एक करके मैंने पहले मैंने slow में थोड़ा कम investments के साफ से लिया जैसे एक लाग दो लाग करके थोड़ा कम करके अपना पैसे को diversify किया तो मुझे slow slow करके मैंने के वीडियो को follow करने लग गया शाम को आके सारी वीडियो देखने ही सारे इनके जो भी इनकी सार सबको follow करके फिर उसी साफ से मैंने अपना उसके strategy मनाई morning को तो मॉर्ण को मैंने थोड़े थोड़े अपने funds इनके हर एक share के अंदर allocate किये अच्छा तो वह allocate करने के बाद दो दिल चार दिल बाद देखा मेरा जो सारा मेरा profile था जो negative में था अच्छा जो red में ही रहता सा most of the time अच्छा वो मेरा वो मेरा पूरा ऐसा convert हुआ कि मैं मतलब believe नहीं कर सकता कि मतलब कैसे कर लेते हैं कैसे इन्होंने calls निकाली और कैसे मेरा सारा profile जो इतने टाइम से minus में चल रहा था या फिर red में चल रहा था अब मैं उसको पूरा green देख रहा हूं पूरा green नहीं आप बह इस वर्षों से CA की practice में हूँ मेरे बहुत सारे दोस्त नाकपूर में practice में हैं मुझे कम से कम चार मेरे chartered accountant friends जो है मेरे batch के उनके phone आया कि भाई ये रोहित कौन है बंबे में बैटता है दिली में बैटता है कहां बैटता है फिर मेरे एक commissioner of income tax है एहमधाबाद में उनका बहुत जबर्दस्त आपका show है तो हम लोग बहुत encourage हुए है और बहुत हमारा मतलब रोहित का confidence भी बहुत अच्छा है मुझे ये बताईए रज़त जी कि क्या आप किस business में है क्या आपका investing is your business और यह आप पार्ट टाइम करते है अच्छा हाँ जी हाँ ये तो मेरा सिर्फ टाइम पास था अच्छा है जब मैंने रोहित जी के सारे वो देखी calls वेगारा है और मैंने investment की तो मेरा confidence बहुत ज़्यादा बन गया अब तो ऐसा है कि जो ये call देते हैं अच्छा मैं तो फटा-फट उस call के अंदर अपना अच्छा एंटर हो जाते हैं अच्छा हो जाता हूँ जो इंदर ने call देती एंटरी मार ली तो मुझे ये बताई रजज़ जी कि ये शेर्स में आपका investment कितने सालों से आप कर रहे हैं इसके पहले से मैंने पहले किया था दो साल पहले फिर मैंने किया पर मिर को जमानी क्यो मैं शेरों में दुबारा आयाता था अच्छा तो में को इतना तो पता हा कि हां थोड़ा इसके अंदर थोड़ा confidence रखना अपना कि जैसे 2002 में भी 2008 में भी जो भी सब कुछ हुआ मार्किट ने फिट दुबारा से अप्ट्रेंड किया ही किया है तो थोड़ी सी पेशन वेगर आपको रखनी साथ में आपको knowledge चाहिए आपको mentor चाहिए है जब हमें knowledge नहीं है हम तो सुबस से लेके शाम तक busy रहते हैं जी हा जी है तो इतने helping इतना sharp mind में तो समझ नहीं आ र रहे थे कि रोहित तुमारे अंदर एक जो inherent quality है जो भगवान के द्वारा दी गई है वो ये है कि तुम सब चीजों को एक साथ correlate कर लेते हो ये मैंने अभी जस्ट एक घंटा पहले उनसे बात कही और दूसरी में आपको ये बताओं कि अभी Sunday live आप हमारा देखते हैं क्या हा उसको खाना खाना सिखाते हैं उस pattern पे आप लोगों को ये समझ नहीं आएगा कि अगले 52 सब्ताह में आपको कितनी knowledge आ जाएगी Sunday to Sunday ये मेरा उद्देश रहता है because मेरा एक जो उद्देश रहता है मुझे ऐसे questions करना है इस तरीके से पूछना है आपको समझ में भी नहीं आ लोगों के दिमाग में कोई चीज चैस पस रही होगी तो वह बला question पूछके आप वो चीज को clear करते हैं वह नोटिस की है आपकी तो वह भगवान की कृपा है और इसका फायदा आने वाले समय में आप लोगों को बहुत मिलेगा रजज़ जी अब हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं बाचीप में सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूंगा चूंकि जो लोग इस वीडियो को देखेंगे वो आपकी बात भी सुन रहे हैं तो आप उनके लिए एक क्या और उसमें ऐसे लोग भी हैं जो 50,000 की capital एक लाग दो लाग की capital से भी आये हैं आपने त देना चाहता हूं कि आपने अपना एक mentor बना लिया है सुनील जी को रोही जी को आप जो ये कॉल दे रहे हैं उस कॉल के ऊपर पर पर्टी कुलर ली उस कॉल को कीजिए जो ये कह रहे हैं वैसे कर दीजिए आपकी capital double से triple अराम से जाएगी जाएगी ये मेरा personal experience है कहां मैं 3- प्रफाइल कहां सिर्फ थोड़े तोड़ी दिनों में मेरा प्रफाइल चार लाग प्लस हो गया अच्छा आपका टूटल चाहे कब भी हो capital जादा भी हो हाँ इतना भी है उतना करिए और डावर्सिफाई करके चलिए जो इनकी calls हैं उनके उपर रहे जी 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 capital आपकी double हो रोही जी आपकी आपने जो messages किये हैं वो खोल के बैठे हैं अगर आप अनुमती देंगे तो आपने किस script में कितना profit कमाया है अगर आप बोलोगे तो बताएंगे otherwise नहीं बताएंगे नमबर वन बीसी आपका profit amount share करें सर की रहने ते हाँ आप बताएंगे जो इनको unrealized profit चल रहा है हाँ उसके बारे में मुझे यहां दिख रहा है 2,13,000 बीसी में 2,13,000 बीसी में प्राफिट बुक किया है सर अभी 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 नहीं किया सरोटेक आप प्रॉफिट बताते CDSL में 60,000 बीसी में मज़ा आया के निए आपको यह बताएंगे लिए पूरा फॉट परॉफिट बुक कर चुके हैं अच्छा और दो लाग प्रॉफिट आप रजजी बुक कर चुके हैं और अभी फिर भी 60,000 रुपए अभी और अप में है नेक्स्ट अनंतराज रजजजी अनंतराज रोहित भी खुद चूक गया लेने से लेकिन आप नहीं चूके आपने अनंतराज लिए और आज अनंतराज बहुत भगा है आज 50,000 इसमें कितना प्रॉफिट है? 50,000 नेक्स्ट JSW इन्फरा में कितना? 24,000 22,000 10,000 UDS 17,000 IST Limited 8,000 10 Star 8,000 Bajaj Fincer Bajaj Fincer तो आपने दो दिन पहले आपने किया था? कल दिया था मैंने ले थी असरी तो ने कॉल दी थी मैंने ले लिया अच्छा Bajaj Fincer 15,000 कल आपने बताया 15,000 रुपे एक दिन में प्रॉफिट Feders Holding Feders Holding 15,600 15,600 यह आज split हुआ है यह आज split हो गया है बनाई हो आपको Thank you AGIL AGIL में अभी No Profit No Loss है बहुत आपने हर शेयर जैसा जैसा आपने पताया और सभी शेयर में इसमें एक भी शेयर में आपका Loss नहीं है Thank you बहुत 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 अन्यवा रोहित जी का आपका रोहित जी आपने एक सुझाव दिया था रोहित जी को कि एक हम शो करेंगे हम एक शो करने वाले हैं दीपावली के बाद हमारे शेयर में और अगर आप चंडीगड में करवाना चाहें या कहीं और नाकपुर भुपाल या इंदौर में अगर हम करेंगे इन तीन शेहरों में से हम कहीं कर सकते हैं एक बड़ा शो आने वाले समय में तो हम आपको इन्वाइट करेंगे आप आईएगा उसमें बिल्कुल आमगतर और अगर हम हमारे यहां बैतूल में भी अगर हम करते हैं तो हम उसमें भी आपको आमंतरिप करेंगे इस माई प्लेजर सर इस माई प्लेजर मैं ज़रूर रहूंगे थैंक यू रजजजी और सब मेरा अंको रोई जी को अगरे अपना टाइम दे रहे हैं बहुत आपको पता जिए आपको कितनी शुप कामना ही मिलेंगी कितनी लोगों को सर प्रोफिट होगा मतलब बहुत अच्छा कर रहे हैं बहुत अच्छा बस उतबेश होई है कि सब फिनांशल लिट्रेसी इंडिया में सबको आए और प्रॉपर सब आपकी तरह जो एंट्री लेवल आपने लिये हैं जहां जहां बताया गया प्रॉपरली वहीं एंट्री लेवल लिये है सबसे इंपोर्टन चीज़ लोग उपर एंटर करते हैं आपने उपर एंटर नहीं किया है प्रॉपरली जहां बताया गया वहीं एंटर किया है वह एक मुझे बच्छी बात लगी आपके बारे में तो मैंसर आपके उसमें एक और मैसेज देना चाहता हूं तुनिल जी ने उसी ज़िया है बिलकुल सही थैंक्यू सो मज़ जी तुनिल सर को दे रहा हूं एक बार थैंक्यू सो मज़ सर हाँ रजज़ जी मैं क्या कह रहा था जिमासी उतर गई एनिवे चलिए बहुत-बहुत धन्यवाद आपका आपसे बात करने के लिए थैंक्यू सो मज़ दोस्तों ये थे रजज़त कोहली जी जो की चंडीगड के रहने वाले हैं और पिछले दो वर्षों से ये थोड़ा बहुत इंवेश्मेंट कहीं न कहीं स्टॉक्स में करते थे लेकिन हमेशा लॉस में आते थे आज उनकी और हमारी आपने बात सुनी लेकिन उन्होंने रोहित पर विश्वास किया स्टॉक्स विथ रोहित इस शो पर विश्वास किया हमारी एक एक बात पर उन्होंने एक एक कदम वैसे ही रखा जैसा रोहित ने सजेस्ट किया था और आज उनका पूरा पूर्टफोलियो रेट से ग्रीन में आ गया और दस लाग के प्रॉफिट में वो तीन लाग का प्रॉफिट बुक कर चुके हैं और आज की तारीख में उनका साड़े छे से साथ लाग रुपिया अन्रियलाइजड प्रॉफिट है ये सब फिगर्स हम आपको इसी लिए बता सके क्योंकि वो एगरी हुए कि आप बता सकते हैं वो एक बड़े बिसनसमेन है लेकिन उन्होंने उनकी बाचीत अगर आपने सुनी होगी तो उन्होंने ये भी कहा कि आप भले ही थोड़े से इन्मेश्मेंट से शुरू कीजिए लेकिन आप मानिये आप विश्वास करके चलिए दोस्तों रात को दो-दो बजे तक फंडामेंटल्स एक एक कंपनी के फंडामेंटल्स और टेकनिकल्स पर बहुत मेहनत रोईजी कर रहे हैं आप विश्वास कीजिए हमारा उद्देश जैसा मैं आपको बता चुका हूँ आने वाले 10 से 15 साल के अंदर हमारे देश की जनसंख्या का एक बड़ा प्रतिशत स्टॉक मार्केट में इंवेश्मेंट करने वाला होगा और उसमें से अधिकतर लोग आप जैसे लोग होंगे जो मिडिल ख्लास को बिलॉंग करते हैं आप अगर आज चोट खालेंगे तो कल आप इसमें कदम नहीं रखेंगे हमारा उद्देश है कि आपको सही रास्ता दिखाए बहुत सारे चैनल्स फरजी चैनल्स बन रहे हैं फरजी फोन कॉल्स आ रहे हैं हमारी फोटो लगा कर लोग आईडीज बना रहे हैं दोस्तों सचेत रहिए हमारा कोई टेलीग्राम ग्रुप नहीं है किसी प्रकार के सोशल मीडिया पे हम आप लोगों से कॉन्टैक्ट नहीं करते हैं कोई लिंक नहीं भेजते हैं मैं चाहूंगा कि आज इस वीडियो को रोहित अपने फोरवर्ड से क्लोस करें आज रजजद जी से बात करने के बाद हमें सबसे important C कि ये मिलती है कि आपने अगर किसी को अपना mentor बनाया है आपने किसी को अपना financial advisor बनाया है तो आप उस पे भरोसा जरूर करिए और वो जैसा कहते हैं वैसा कीजिए क्योंकि क्या होता है कि उनके बताने के पीछे पूरी financial analysis रहती है सब कुछ देखा करा गया रहता है सारी news check की जाती है तभी वो आपको advise करते हैं तो definitely कुछ न कुछ उस चीज में रहता है अगर आप सीखने के बाद अपना दिमाग लगाएंगे तो better होगा और वह हम ये चाह रहे हैं ये show के माध्यम से कि हम सिखाएं आपको एक एक छोटी चीज कि आपको entry कहां लेना है आपको उपर पर एंटर नहीं करना है हम हमारे live में भी ये कोशिश करते हैं कि आपको ये चीज चीज चिखाएं कि आप क्या-क्या गल्ती ना करे और मुझे आज बहुत अच्छा लगा कि कोली जी ने अपना पॉटफोलियो शेयर किया मेरे साथ मैंने बात आपको बताई और हमने ये सेशन रिकॉर्ड किया मतलब एक टेस्टिमूनी हो जाएगी दूसरे इंवेस्टर्स के लिए कि किस तरीके से इंवेस्टिंग की जाए कोली जी ने जितने शेयर बताई पिछले एक चालीज दिन के अंदर हर शेयर खरीदा और किसी भी शेयर में को नुकसान नहीं वा और रिवन रोईत ने अगर कहा जी 50% बेज दीजिए उन्हों बेज दिया किसी अब्ताई को इंवेजिए दून की फिछेल में कारश का 4 इंडो इंडो माइन्ग में कोई बेचिए व चाों इचा गा लोई लिए 65 करेंवेज में ढ़ verdad दोस्तों एक बहुत ही हमारी हमबल रिक्वेस्ट है हम आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करते हैं हम लोगों ने तो ऐसे ही शुरू कर दिया था ये चैनल ये शो हमने ऐसे ही बात-बात में शुरू किया था रोहित तो कुछ और काम करता है उसकी खुद की प्रैक्टिस है खुद का उसका फैमली बिसनिस है लेकिन ऐसे ही हमने शुरू कर दिया हमारे पास ज़्यादा टीम नहीं है हम बहुत बड़े लोग नहीं है और आप रोहित जी को जो लोग उनके ग्रूप में शामिल है इतने मैसेजिस करते हैं रोज के हमारे पास एक एक हजार दो दो हजार मैसेजिस आते हैं हम इसका क्या करें भेज़ दें खरीदें हम आपसे हाज जोड़ के रिक्वेस्ट करते हैं हम आपको जवाब नहीं दे सकते दो लोगों की तो हमारी टीम है हमारे अलावा हम आपको मैसेजिस के रिपलाई नहीं दे सकते रोहित आपको मैसेज कर सकते हैं कि इतने इस अमाउंट पर आप खरीद लीजिए इस अमाउंट से उपर आप मत खरीद दिए अभी आप रुकिए, अभी आप 50% बेज दीजिए हर बात तो आपको बताते हैं, हर अलर्ट आपको देते हैं आपने देखा कैसे कोली साब ने अपनी कैपिटल से 10 लाख रुपे से ज़्यादा पैसा कमा लिया केवल 40 दिन में विश्वास रखिए, आप भी धहरे रखिए और विश्वास रखिए और ऐसे मैसेजिस मत कीजिए, आपको अगर जवाब नहीं दे पाएंगे आप अपसेट होंगे, आपको अच्छा नहीं लगेगा, हमको भी अच्छा नहीं लगेगा